त्यार, आज, फिजिक्स में मचाते हैं Can normal force do a non-zero work? अब ये doubt क्यों आता है? क्योंकि बहुत सारे ऐसे cases होते हैं जहां पर normal force zero work करता है पहले तो doubt आता कैसे ये देख लो है ना जैसे ये block है, ये इधर move कर रहा है माल लो, 10 meter per second से तो normal force ना कितना work करा? तो इस case में work done by normal is zero क्योंकि displacement इधर हो रहा है, normal और displacement perpendicular है तो एक गलत concept बन जाता है दिमाग में कि normal का work हमेशा zero होता है पर ये गलत concept है, normal का work non-zero भी हो सकता ये case देखो यहाँ पे इस बंदे का displacement ऊपर के direction में हो रहा है और इस पे देखो normal force भी उपर लग रहा है इन दिस case work done by normal is positive और negative भी हो सकता है तो can normal force do a non-zero work on the object? आंसर इस येस अगेन ये भी तुमारा zero work भी कर सकता है zero work भी कर सकता है, positive work भी कर सकता है normal और negative भी कर सकता है negative कैसे कर देगा? अगर यही lift नीचे जाने लगे यही lift नीचे जाने लगेगी, normal तो तब भी उपर लगेगा, पर displacement नीचे हो जाएगा तो low negative हो गया अरे, sub possible है, sub possible है give an example, if no, give reason हमने सब दे दी, हमने 1000 एक्जामपल दे दी 1000 नहीं तीन दी है ठीके, चला